Hello everyone, welcome to the study hub. तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं MCQ 04। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं jkssb के सुपरवाइजर एग्जाम के लिए, jkp Agniveer और ssc exams के लिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, when and who assassinated Mahatma Gandhi? When and who assassinated Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi को किसने गोली मारी थी? तो आप सबको पता है कि इसको गोली मारी थी नथुराम गोडसे ने। कब मारी थी? थर्टीएथ जनवरी 1948 को। थर्टीएथ जनवरी 1948 को। ओके, तो नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स महात्मा गांधी के बारे में। थर्टी जनवरी को ऑब्जर्व किया जाता है मार्टियर्स डे। तो नेक्स्ट, महात्मा गांधी कब पैदा हुए थे? सेकेंड अक्टूबर 1869 को पैदा हुए थे। सेकेंड अक्टूबर को हम गांधी जयंती भी मनाते हैं। और ये कहाँ पे पैदा हुए थे? पोरबंदर। पोरबंदर कहाँ पे है? गुजरात। इनके फादर का नाम क्या था? करमचंद गांधी। और मदर का नाम क्या था? पुतली बाई। और एट द एज ऑफ थर्टीन, तेरह साल की उम्र में महात्मा गांधी की शादी हो गई थी कस्तूरबा बाई के साथ। इनके फोर सन्स हैं, हरीलाल, मनीलाल, रामदास और देवदास। मई 1893 में, मई 1893 में ये went to South Africa to work as a lawyer, जहां पे इनको Gandhi ji was travelling from Durban to Pretoria. Gandhi travel कर रहे थे डरबन से प्रिटोरिया फर्स्ट क्लास टिकट पे सेवन्थ जून 1893 की नाइट को। तो इनको pushed out of first class compartment से बाहर निकाल दिया गया एट पीटर मार्टिसबर्ग स्टेशन। तो पीटरबर्ग स्टेशन पे, पीटर मार्टिसबर्ग स्टेशन पे इनको बाहर फेंक दिया गया था। और फिर उसके बाद next Pietermaritzburg honoured him, Pietermaritzburg के जो स्टेशन था उसने ऑनर किया कि रीनेम कर दिया रेलवे स्टेशन का ही after Gandhi, Mahatma Gandhi railway station on his forty sec-, one forty second birth anniversary in 2011 में ऐसा किया था। तो पहला क्वेश्चन आ जाता है कि इनकी ये पैदा कहाँ पे हुए थे? पोरबंदर में। इनके फादर का नाम क्या था? करमचंद गांधी। मदर का नाम क्या था? पुतली बाई। महात्मा गांधी की वाइफ का नाम क्या था? कस्तूरबा बाई। तो इनको जब बाहर फेंका गया था ट्रेन से, तो वो ट्रेन कहाँ से कहाँ जा रही थी? डरबन से प्रिटोरिया जा रही थी। कब? सेवन जून 1893 की नाइट। और कौन से स्टेशन पे फेंका गया था? पीटर मार्टिन्सबर्ग। रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के बेस पे फेंका गया था। और इस 2011 में इसका नाम स्टेशन का नाम ही महात्मा गांधी रेलवे स्टेशन कर दिया गया। नेक्स्ट देखें ट्वेंटी सेकेंड मई 1894 में, ट्वेंटी सेकेंड मई 1894 में इन्होंने नेटल इंडियन कांग्रेस फाउंड की गई। कहाँ पे? साउथ अफ्रीका में। ट्वेंटी सेकेंड मई 1894 में। रिटर्न टू इंडिया नाइन्थ जनवरी 1915 में वापस आए। नाइन जनवरी को हम सेलिब्रेट करते आ रहे हैं प्रवासी भारतीय दिवस, एनआरआई डे। कब इस्टेब्लिश किया गया था? 2000 में, और पहला सेलिब्रेट किया प्रवासी दिवस 2003 में। और दो पहले ये हर साल मनाया जाता था, लेकिन 2015 से ये एक बार मनाया जाता है दो साल। इन्होंने ज्वाइन की Indian National Congress. Indian National Congress को महात्मा गांधी ने ज्वाइन किया था। किसके साथ? गोपाल कृष्ण गोखले, जो इसके मेंटर भी। गुरु कौन थे? पॉलिटिकल गुरु गोपाल कृष्ण गोखले। गांधी जी लेड चंपारण सत्याग्रह लेड किया इन्होंने 1917 में, खेड़ा सत्याग्रह 1918 में, अहमदा मिल स्ट्राइक 1918 में, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट 1919, गांधी मार्च 1930, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 1930, क्विट इंडिया मूवमेंट 1942। और फोर्टी थर्ड प्रेसिडेंट भी बने ये आईएनसी के। एक ही बार प्रेसिडेंट बने थे ये, कब? 1924 में, जो सेशन हुआ बेलगाम सेशन कर्नाटक। तो अभी तक आपने क्या पता चला कि नेटल इंडियन कांग्रेस इस्टेब्लिश की गई थी गांधी ने 22 मई 1894 में, और इंडिया वापस आए नौ मार्च नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह में। सबसे भारतीय दिवस मनाया जा रहा है इस दिन को 2000 से, और इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया था कब? 1915 में, ठीक है। और लेड किया चंपारण सत्याग्रह का लीड किया था इन्होंने, पहला सत्याग्रह इंडिया में चंपारण सत्याग्रह 1917 में। और एक ही बार आईएनसी के प्रेसिडेंट बने ये 1924 में, जो सेशन हुआ था बेलगाम में। Next, who first call Mahatma Gandhi as the father of nation? Mahatma Gandhi को फादर ऑफ नेशन किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। नेक्स्ट, सुभाष चंद्र बोस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। तो सुभाष चंद्र बोस 23 जनवरी 1897 में पैदा हुए थे। कहाँ पे? कटक। कटक कहाँ पे? उड़ीसा में। कटक कौन सी रिवर पे सिचुएटेड है? Cuttack is situated on the bank of Mahanadi river. 23 जनवरी को हम कौन सा दिवस मनाते हैं? पराक्रम दिवस मनाते हैं 2021 से। पराक्रम दिवस कब आता है? 23 जनवरी को आता है। किसकी बर्थ एनिवर्सरी होती है? सुभाष चंद्र बोस की। सुभाष चंद्र बोस ने Indian civil services exam qualify किया 1919 में, लेकिन इसको लेफ्ट कर लिया और ज्वाइन की आईएनसी 1921 में। बोस ने बुक लिखी है द इंडियन स्ट्रगल। जय हिंद टर्म इस इन्होंने ही कॉइन की सुभाष चंद्र बोस ने।
Bose was sent to prison in Mandalay. Mandalay में इनको प्रिजन में डाल दिया गया था 1925 में, और जहाँ से ये रिलीज़ हुए 1927 में। ये प्रेसिडेंट बने थे आईएनसी के 1938 में, जो सेशन हुआ हरिपुरा में, और 1939 में भी दोबारा यही चुन के आए त्रिपुरी सेशन में, ठीक है, 19। लेकिन सुभाष चंद्र बोस ने जो 1930 की इलेक्शन जीती थी वहाँ पे महात्मा गांधी चाहते थे कि उनका कैंडिडेट डॉक्टर पत्ताबाई सीतारमैया जीते, तो सुभाष चंद्र बोस जीत गए, तो वहाँ से महात्मा गांधी के साथ इनके रिलेशन खराब होने लगे, तो जिसकी वजह से सुभाष चंद्र बोस ने रिज़ाइन किया गया और उस सेशन को 1939 को कंटिन्यू करने के लिए प्रेसिडेंट बना दिया गया राजेंद्र प्रसाद को। और इन्होंने all India forward bloc, forward bloc कब फाउंड की गई थी? 1939 में, और इनको भारत रत्न मिला 1992 में। तो सुभाष चंद्र बोस के बारे में 23 जनवरी 1897 को कल कटक में पैदा हुए। ये कटक जो है महानदी रिवर पे सिचुएटेड है। और दूसरा तेईस तेईस जनवरी को हम प्रवासी दिवस मना रहे हैं 2021 से। सुभाष चंद्र बोस ने क्वालिफाई किया था Indian civil services exam nineteen to nineteen nineteen में, और आईएनसी ज्वाइन कर ली थी 1921 में। ऑथर किया बुक द इंडियन स्ट्रगल, और प्रिजन में गए थे 1925 में, 1927 में रिलीज हुए। प्रेसिडेंट रहे आईएनसी के 1938 के सेशन जो हरिपुरा में हुआ। 1939 का त्रिपुरी सेशन में भी ये जीते थे अगेंस्ट पत्ताबाई सीतारमैया, लेकिन वो महात्मा गांधी उन्हीं को बनाना चाहते थे, जिससे इनके बीच में सुभाष चंद्र बोस ने रिजाइन कर लिया गया। और सेशन को कंटिन्यू करने के लिए राजेंद्र प्रसाद रहेंगे प्रेसिडेंट ऑफ आईएनसी, और इन्होंने नई पार्टी बना दी फॉरवर्ड ब्लॉक 1930, और इनको भारत रत्न भी मिला 1992 में। तो इनकी डेथ के बारे में कोई भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं। तो नेक्स्ट आ जाता है which vitamin is obtain from sunlight. Sunlight से कौन सा विटामिन मिलता है? विटामिन डी मिलता है सनलाइट से। तो ये है इंपॉर्टेंट विटामिन और उनकी डेफिशिएंसी से। विटामिन ए रेटिनोल जिसकी डेफिशिएंसी से होती है ब्लाइंडनेस, और विटामिन बी वन थायमीन इसकी डेफिशिएंसी से होती है weak muscle, severe weight loss, very very. और विटामिन बी टू जिसका केमिकल नेम है राइबोफ्लेविन, इससे होती है poor diet and mouth mouth पक जाता है, अरबी फ्लेविनोसिस। विटामिन बी थ्री नियासिन, इससे प्लेग्रा होती है, स्किन की बीमारियां होती हैं। Vitamin B five pantothenic acid, इससे ब्रेन पे इफेक्ट पड़ता है। विटामिन बी सिक्स पायरोडॉक्सिन, ये भी एनीमिया होता है, रेड ब्लड सेल की कमी पड़ जाती है। विटामिन बी सेवन बायोटीन बालों के लिए इंपॉर्टेंट है, red and itchy skin, skin की problem, dermatitis. Vitamin B nine folic acid, immature RBC बनते हैं बोन मैरो में, आरबीसी बोन मैरो में बनते हैं लेकिन इमेच्योर रहते हैं, anaemia. Vitamin B twelve cyanocobalamin, abnormal absorption in the small intestine में अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं होती है, पेर्निशियस एनीमिया हो जाता है। विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, scurvy, bleeding gums and swollen joints. Vitamin D calciferol, rickets होते हैं, weakening of bone near joints. Vitamin E tocopherol, faster depletion of RBC from the body, haemolytic anaemia हो जाता है। और नेक्स्ट इसके साथ साथ इनफर्टिलिटी भी होती है विटामिन ई की डेफिशिएंसी से। विटामिन के फाइलोक्विनोन कहते हैं यहाँ पे, मतलब इरेगुलर और slow bleeding, blood bleeding and clotting होती है, क्लॉटिंग स्लो हो जाती है विटामिन के। तो vitamin A retinol, vitamin B one thiamine, vitamin B two riboflavin, vitamin B three niacin, B five pantothenic acid, vitamin B six pyridoxine, vitamin B seven biotin, vitamin B nine folic acid, vitamin इनमें से विटामिन बी एंड सी जो हैं वो क्या है, वाटर सॉल्युबल हैं। विटामिन ए डी ई के जो है वो fat soluble. Next question, in which session the Congress was divided into two parties called moderates and extremists? कौन सा सेशन था जिसमें आईएनसी डिवाइड हो गई थी दो पार्ट्स में? तो सेशन था सूरत सेशन था। Surat is situated on the bank of Tapti river. Surat session था जो प्रेसिडेंट जिसके रहे थे रास बिहारी घोष घोष। फर्स्ट सेशन कहाँ पे हुआ था? आईएनसी बनी थी 1885 में, तब वाइसरॉय थे लॉर्ड डफरीन और बनाई थी ए ओ ह्यूम ने। फर्स्ट सेशन हुआ था बम्बे में 1885 में, होना था पुणे में लेकिन शिफ्ट हुआ था बम्बे में क्योंकि वहाँ पे कॉलरा बीमारी स्टार्ट हो गई थी पुणे में। प्रेसिडेंट इसके डब्ल्यू सी बनर्जी रहे। दूसरा सेशन कलकत्ता में हुआ 1886 में, Dadabhai Naoroji, grand old man of India भी कहा जाता। थर्ड सेशन मद्रास में हुआ 1887 में, प्रेसिडेंट रहे सैयद बदरुद्दीन तैयब जी, जो इसके फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट बने। फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे? बदरुद्दीन तायब, सैयद बदरुद्दीन तायब जी। सेशन कहाँ पे हुआ था? मद्रास में। फोर्थ सेशन इलाहाबाद में हुआ 1888 में, प्रेसिडेंट जॉर्ज यूले, ये फर्स्ट इंग्लिश प्रेसिडेंट बने। 1896 का सेशन फिर कलकत्ता में हुआ, प्रेसिडेंट थे रहमतुल्ला सियानी। और इस सेशन में कहाँ पे वंदे मातरम सॉन्ग जो है पहली बार कौन से सेशन में गाया गया था? 1896 के सेशन में गाया गया था। और किसने गाया था? रविंद्रनाथ टैगोर। 1899 का सेशन कहाँ हुआ? लखनऊ में। प्रेसिडेंट रहे रमेश चंद्र दत्त। डिमांड की गई permanent fixation of land revenue. 1901 का कलकत्ता प्रेसिडेंट रहे E Wacha, D E Wacha. First time Gandhi ji appeared on the Congress platform 1901 में। नेक्स्ट 1905 का सेशन बनारस में हुआ, गोपाल कृष्ण गोखले इसके प्रेसिडेंट थे और formal proclamation of Swadeshi movement start हुआ स्वदेशी। 1906 का सेशन कलकत्ता में, प्रेसिडेंट दादा भाई नौरोजी। इस, इस टाइम पहली बार बात की गई थी स्वराज की। स्वराज बाइकआउट किया गया, मूवमेंट बाइकआउट करेंगे बाहर की चीज़ें, स्वदेशी और नेशनल एजुकेशन स्टार्ट की गई। तो पहली बार स्वराज की बात कहाँ पे की गई थी? 1906 के सेशन में की गई थी, जिसके प्रेसिडेंट दादा भाई नौरोजी। पूर्ण स्वराज की उन्नीस सौ उनतीस के सेशन में हुई थी, लखनऊ सेशन में, और प्रेसिडेंट थे जवाहरलाल नेहरू। 1907 का सेशन सूरत, प्रेसिडेंट रास बिहारी घोष, कांग्रेस स्प्लिट हो गई मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट में। 1910 का इलाहाबाद में हुआ, प्रेसिडेंट थे sir William Wedderburn. Mohammad Mohammad Ali Jinnah decide the separate electorate system introduce by. तो कौन से एक्ट के तहत कम्युनल इलेक्टोरेट स्टार्ट किया गया था? 1909 मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स के एक्ट के तहत, तो मोहम्मद अली जिन्ना ने वो मान लिया है। 1911 कलकत्ता का सेशन हुआ था, बी एन धर ने इसको प्रेसाइड किया था, फर्स्ट टाइम जनगण मन। जनगण मन पहले बार कौन से सेशन में गाया गया? 1911, और उसके प्रेसिडेंट थे B N Dhar. Next question, in which international championship is the Thomas Cup given? Thomas Cup किस में दिया जाता है? ये दिया जाता है बैडमिंटन में। Thomas Cup is related to badminton. Next, अब इंपॉर्टेंट बात करते हैं Saina Nehwal, first Indian badminton player थी जिसने ओलंपिक मेडल जीता था। कब? लंदन ओलंपिक्स 2012। क्वेश्चन है कि किस इंडियन बैडमिंटन प्लेयर ने, किस फर्स्ट इंडियन बैडमिंटन प्लेयर ने ओलंपिक मेडल जीता था? साइना नेहवाल ने। कब? लंदन ओलंपिक्स 2012 में। तो इससे एक और इम्पोर्टेंट कि कौन सी पहली इंडियन वुमेन थी जिसने ब्रॉन्ज मेडल, कोई भी मेडल जीता था ओलंपिक्स में, तो कौन थी वो? 2000 में सिडनी में वेट लिफ्टिंग में जीता था कर्णम मलेश्वरी। और first Indian women to win win silver medal को किसने जीता था? पीवी सिंधु ने, बैडमिंटन में जीता था इन्होंने। और कहाँ पे? रायो डी जेनारो, ब्राजील में ओलंपिक्स 2016। रेसलिंग में किसने जीता था? रेसलिंग में पहला Sakshi Malik, bronze medal at 2016 summer Olympics at Rio de Janeiro Olympics. Next question, Diego Maradona, Maradona name is associated with sport football. Heart attack से इनकी डेथ हो गई थी। फुटबॉल, फुटबॉल की बात करें तो फाउंड हुआ था ये 21 मई 1904 में पेरिस फ्रांस में, और आज इसका फुटबॉल का हेडक्वार्टर था जूरिक स्विट्जरलैंड में। दुरंड कप बहुत इंपॉर्टेंट है, दुरंड कप जो है रिलेटेड है किसके साथ? फुटबॉल के साथ। फीफा वर्ल्ड कप 2022 लास्ट हुआ था, वो अर्जेंटीना ने जीता था, और कहाँ पे हुआ था? कतर में। 2026 का कनाडा, मैक्सिको, यूएसए में होना है। 2030 का मोरक्को, पुर्तगाल और स्पेन में, और 2034 का सऊदी अरेबिया में होगा। वुमेन वर्ल्ड कप लास्ट 2023 में हुआ था, स्पेन ने जीता था, और ये कहाँ पे हुआ? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में हुआ था। डियागो माराडोना की बात करें तो इनकी डेथ हुई थी हार्ट अटैक, ये अर्जेंटीना से हैं और इनको हैंड ऑफ गॉड गोल भी कहते हैं, हैंड ऑफ गॉड गोल।
Next question, who wrote the book Discovery of India? किसने लिखी है? फेमस पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखी है। तो नेक्स्ट आ जाता है, पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात करें तो वो पता है कि 14 नवंबर eighteen nineteen, 1889 को ये पैदा हुए थे इलाहाबाद में, उत्तर प्रदेश में, और इसी दिन हम चिल्ड्रन डे भी मनाते हैं। Jawaharlal Nehru got married in 1916, शादी 1916 में हुई। कमला कौल इनकी वाइफ का नाम था और ये दिल्ली में सेटल हो गए। महात्मा गांधी के साथ ये पहली बार 1916 में मिले थे, 1916 में महात्मा गांधी के साथ मिले और 1928 में इन्होंने independence for India league, independence for India league कब फाउंड किया गया? 1928 में जवाहरलाल नेहरू। ये प्रेसिडेंट बने I N, I N C के कौन से सेशन में? 1929 में, जो सेशन हुआ था लाहौर सेशन, और बात की गई थी पूर्ण स्वराज की, कंप्लीट इंडिपेंडेंस की, और फ्लैग भी कंप्लीट फ्रीडम का on the bank of Ravi फहराया गया था, झंडा लहराया गया था 31 दिसंबर 1929 में। Congress hence decided to observe 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वराज डे मनाया गया। तो क्लियर है? तो 1929 का सेशन लाहौर सेशन, पूर्ण स्वराज की मांग की गई और प्रेसिडेंट थे जवाहरलाल नेहरू, और 31 दिसंबर 1929 को रावी रिवर के बैंक पे झंडा लहराया गया और 26 जनवरी 1930 से मनाया गया first independence day. Next question, in Indian newspaper National Herald, National Herald जो न्यूज़पेपर है ये किसने फाउंड किया गया था? जवाहरलाल नेहरू ने, National Herald in 1930। Shyam, Shyam Bengal Benegal created a TV series, Shyam Benegal created a TV series Bharat Ek Khoj, वो बेस्ड है भारत जवाहरलाल नेहरू की famous book Discovery of India, Bharat Ek Discovery of India. Discovery of India toward freedom, ये autobiography, a bunch of old letters, glimpse of world history, letter from a father to his daughter, ये फ्यू इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जवाहरलाल नेहरू ने लिखी हैं। इन्होंने भारत रत्न मिला था इनको 1955 में। 1957 से इनकी बर्थ एनिवर्सरी को चिल्ड्रन डे मनाया जाता है और 27 मार्च मई 1964 में इनकी डेथ हो गई ड्यू टू हार्ट अटैक, और इनको कैरीमेट किया Shantivan on the bank of Yamuna river in Delhi. Next question, with which India country does India share its longest land boundary? किसके साथ शेयर करता है? बांग्लादेश के साथ शेयर करता है। और बांग्लादेश के साथ जो बाउंड्री है उसकी लेंथ कितनी है? Four thousand, four thousand ninety six kilometre length है। और सबसे कौन कौन सी, ये मैप में आ गया बांग्लादेश, कौन कौन सी स्टेट्स हैं? पहले ये वेस्ट बंगाल आ गई, वेस्ट बंगाल के आगे देखो ये असम आ गई, असम के आगे मेघालय, मेघालय के आगे ये त्रिपुरा।
और ये थोड़ा बहुत ये आगे बांग्लादेश इधर भी जा रहा है, मिजोरम। तो पाँच स्टेट्स के साथ शेयर करता है बॉर्डर। किस किस के साथ? सबसे ज़्यादा वेस्ट बंगाल के साथ, फिर उसके बाद त्रिपुरा के साथ, मेघालय के साथ, मिजोरम और असम के साथ सबसे कम। तो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है किसके साथ वो लॉन्गेस्ट बाउंड्री? बांग्लादेश के साथ कितनी? 4096। सबसे ज़्यादा कितनी स्टेट्स के साथ? पाँच स्टेट्स। कौन कौन सी? वेस्ट बंगाल, उसके बाद वहाँ पे असम आ जाती है, असम के आगे मेघालय आ जाती है, मेघालय के आगे त्रिपुरा और मिजोरम। सबसे ज़्यादा शेयर करता है वेस्ट बंगाल के साथ और सबसे कम असम के साथ। ये क्वेश्चंस आने चाहिए। Madhubani is the folk painting style of which state? तो ये किस स्टेट का फोक पेंटिंग स्टाइल है? बिहार का। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको मिथिलिया पेंटिंग भी कहते हैं। कलर जो इसमें यूज होते हैं मधुबनी पेंटिंग में वो प्लांट्स और अदर नेचुरल सोर्स, सोर्सेज से, अ, निकाले जाते हैं। मोस्ट कॉमनली पाउडर राइस की कलर्ड पेस्ट बनाई जाती है और इसमें ज़्यादातर return of Ram from exile, जो 14 साल का वनवास काट के राम वापस आते हैं उसके बारे में बताया जाता है, जब कृष्णा प्लेइंग विद गोपीज उनके बारे में। तो मधुबनी पेंटिंग्स किसकी है? बिहार की पेंटिंग है। Next question, what is the bee keeping called? Bee keeping, मधुमक्खियों को रखने को क्या कहा जाता है? कहा जाता है एपीकल्चर। तो हनी बी, अगर हम बी की बात करें तो वो कौन सा एसिड स्टिंग डंग मारती है ना, तो कौन सा एसिड निकालती है? Formic acid. फॉर्मिक एसिड का फार्मूला क्या होता है? H C double O H. H C अगर डंग मार दिया फिर इसको न्यूट्रलाइज किससे कर सकते हो? डंग का इफेक्ट किससे ख़त्म कर सकते हो? बेकिंग सोडा से, बेकिंग सोडा से ख़त्म कर सकते हो, नीव लीव से ख़त्म कर सकते हो, गार्लिक से ख़त्म कर सकते हो। Honey bee produce their young ones. Honey bee अपने यंग वंस को कैसे प्रोड्यूस करती हैं? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से प्रोड्यूस। इंडिविजुअल एक बी कॉलोनी में दो टाइप के होते हैं, हैप्लॉयड भी होते हैं और डिप्लॉयड भी होते हैं। हैप्लॉयड कौन होता है? मेल जो होता है ना उसका, वो हैप्लॉयड होता है। ड्रोन्स बोलते हैं जिनको, drones are haploid, fertile male haploid होता है। और डिप्लॉयड कौन होता है बी कॉलोनी में? क्यून, फर्टाइल क्यून और स्टेराइल वर्कर्स, ये डिप्लॉयड फीमेल्स होती हैं। हैप्लॉयड में कौन कौन से? मेल जो होते हैं वो हैप्लॉयड होते हैं और फीमेल जो होती है वो डिप्लॉयड होती है। ठीक है। Reason for different individual in a bee colony, queen bee lay both fertilized and unfertilized. Queen जो बी है वो दोनों एग देती है। फर्टिलाइज्ड एग्स जो होते हैं डिप्लॉयड होते हैं, डेवलप हो जाते हैं वर्कर्स। वहाँ पे क्यून ने दी एग, एक फर्टिलाइज्ड और एक अनफर्टिलाइज्ड।
एन एन के। फिर ये क्यून का जो फर्टिलाइज्ड एग था ये मेल के साथ मिल गया, उसके भी एन होंगे, दोनों मिले, और ये बन गया कौन सा, डिप्लॉयड। और जो दूसरी मेल रहा वो वैसे का वैसा ही रहा, उससे male fertilize egg diploid and develop into workers and unfertilized haploid egg जो है वो ड्रोन बन जाता है। मेन रोल ड्रोन का is to mate with queen during the breeding season. तो एक साइड आ गई क्यून, क्यून के हैं टू एन, और दूसरी साइड आ गया, एक मिनट डिस्कस करते हैं इसको। तो देखो एक साइड आ गया मेल, एक साइड आ गई फीमेल। मेल हैप्लॉयड एन और फीमेल डिप्लॉयड है टू एन। फीमेल की मेयोसिस में हुआ, इसका बन गया एन हैप्लॉयड हैप्लॉयड, ये एन और ये एन मिल गए, ये बन गई डिप्लॉयड दोबारा से फीमेल, ठीक है। और ये एन जो है ये ऐसे ही रहा, ये बन गया मेल। तो इस तरह से बन जाता है, हैप्लॉयड रहता है मेल और फीमेल हो जाती है diploid. Okay, thank you for listening.